वेलकम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इम्पोर्टेंट कफ सिरप के बारे में जानकारी मिलने वाली है, जो कि सबसे ज़्यादा उपयोग की जाती है। तो ये सिरप कौन-कौन सी है, उनमें सबसे पहले सिरप की बात करेंगे टस्क्यू एक्स प्लस, दूसरे सिरप कोडिस्टार डीसी, तीसरे सिरप अरिस्टोकफ डीएम। ये सिरप किस कंडीशन पे मरीज को दिया जाता है, इसकी डोज कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले सिरप की बात करेंगे तो वो है syrup tusQ X. tusQ X syrup जिसके अंदर पाया जाता है टर्बुटालिन सल्फेट, एम्ब्रॉक्स एचएसएल और गुआइफेनेसिन। अगर हम इसके क्वांटिटी की बात करें तो इसमें जो टर्बुटालिन सल्फेट पाई जाती है वो 1.25 mg के हिसाब से रहती है, एम्ब्रॉक्स हाइड्रोक्लोराइड जो कि 15 mg के हिसाब से रहती है और गुआइफेनेसिन जो कि 50 mg के हिसाब से रहती है। ये सिरप काफ़ी इफेक्टिव सिरप मानी जाती है। ये सिरप टस्क्यू ब्लू क्रॉस के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। अगर इस सिरप की बात करें तो ये आपको लिक्विड फॉर्म 100 ml की स्ट्रेंथ में मिल जाएगी। ये एक एक्सपेक्टोरेंट की तरह वर्क करता है, जैसे कि अगर आपके गले में म्यूकस फंस रहा है तो म्यूकस को रिलीज करने यानी उसको ठीक करने में मदद करती है। अगर हम इस सिरप की एमआरपी की बात करें तो ये सिरप आपको निन्यानबे रुपये के आसपास मिल जाएगी। ये सिरप खासकर गीली खांसी में उपयोग की जाती है और ये सिरप काफ़ी अच्छी सिरप मानी जाती है। अगर इस सिरप की अगर हम बात करें कुछ अदर कंडीशन, तो जैसे कि आपके ब्रांकियो जो होते हैं उनको डायलेटर की तरह वर्क कराने में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है, इस वजह से ये सिरप काफ़ी ज़्यादा उपयोग में लाई जाती है। तो दूसरा सिरप है आपका Codistar DC. Codistar DC के अंदर पाया जाता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोक्लोराइड, फेनिलिफेरिन और साथ में क्लोरोफेनामाइन मैलेट पाई जाती है। ये सिरप काफ़ी इफेक्टिव सिरप मानी जाती है और ये मैनकाइंड के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। यानी अगर हम इसके बात करें कंपोजिशन की, तो जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोक्लोराइड होती है वो टेन एम जी की स्ट्रेंथ में, फेनिलिफेरिन हाइड्रोक्लोराइड फाइव एम जी की स्ट्रेंथ में और क्लोरोफेनामाइलेट जो होती है वो टू एम जी की स्ट्रेंथ में पाई जाती है। ये सिरप खासकर जैसे कि आपको सूखी खांसी आ रही हो यानी ड्राई कफ को ठीक करने के लिए उपयोग की जाती है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं for unproductive and dry cough, ये हंड्रेड एम एल की स्ट्रेंथ में आती है। इसकी छोटी बोतल भी आती है जो कि बच्चों में उपयोग की जाती है। अगर इस सिरप की हम एम आर पी की बात करें तो इसकी जो एम आर पी होती है वो एक सौ दस रुपये के आसपास मिल जाती है और यह सिरप काफ़ी ज़्यादा उपयोगी माना जाता है सूखी खांसी को ठीक करने के लिए। हमारा है वो है एरिस्टोडियम। एरिस्टोडियम जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है, ये एरिस्टो कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। अगर हम बात करें तो इसमें जो साल्ट पाए जाते हैं phenylamine hydrochloride, dextromethorphan hydrochloride and chlorpheniramine maleate, ये भी आपकी सूखी खांसी में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अगर इसके हम साल्ट की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पाया जाता है फेनिलेफ्रिन 5.0 mg की स्ट्रेंथ से, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान जो पाई जाती है वो 10 mg, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट जो होती है वो 2.0 mg की स्ट्रेंथ में होती है। अगर हम इस सिरप की अगर खासियत की बात करें तो अगर यहाँ पे अगर एमआरपी की बात करें तो ये सिरप आपको एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास मिल जाएगी। अब हम बात करेंगे इन तीनों सिरप के जो डोज होते हैं, क्या इनके डोज हो सकते हैं। तो इन तीनों सिरप के जो प्रॉपर डोज दिए जाते हैं, अगर बच्चे की एज पाँच साल से ऊपर है तो उसको पाँच एम एल दिया जा सकता है और अगर वो एडल्ट है तो उसको दस एम एल दिन में तीन बार दी जा सकती है। I hope दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।